दोस्तो आज की इस वीडियो में हम भारत में पाए जाने वाली भिन भिन प्रकार की मृदाओं या मिटियों पर चर्चा करेंगे मृदा या मिटी एक ऐसा विशे है जो सीधे-सीधे क्रशी से जुड़ा हुआ है और इसी वज़े से इस से जुड़े हुए कई सारे प्रशन होते हैं जो परेक्षा में आपजेक्टिव की रूप में आपको मिल जाते हैं तो इस टॉपिक का महत वह अपने आप में बहुत बढ़ जाता है आज की इस वीडियो में हम म्रदा, उसके प्रकार और विबिन राजियों में कौन-कौन सी म्रदा पाई जाती है ये जानेंगे तो ज़्यादा देन ना करते हुए हम शुरू करते हैं तो देखे सबसे पहले तो आपके दिमाग में एक प्रशन आना चाहिए कि म्रदा या मिटी होती क्या है तो देखो म्रदा जो है वो प्रत्वी की सतय पर पाई जाने वाले मोटे, मध्यम और बारिक, कार्बनिक और अकार्बनिक मिश्रित कणों की एक परत होती है मतलब धरती के उपर पाई जाने वाली सबसे उपरी परत है जो की कणों से बने हुई आपको पता है बहुत सारे कणों होते हैं अब कुछ कण जो होते हैं आपके मध्यम भी होते हैं कुछ मोटे भी होते हैं और कुछ बारिक भी होते हैं ये सारे कार्बनिक भी हो सकते हैं और अकार्बनिक भी हो सकते हैं तो इनसे मिलके जो परत बनती है उसे ही म्रदा कहा जाता है अब इस म्रदा का जो निर्मान है वो एक बहुती जटल और लंबी प्रक्रिया के फलसरूप होता है यानि ये कोई छोटी प्रक्रिया नहीं है, इसमें अजारों लाखों साल लगते हैं, कैसे? इसमें मुख्य रूप से चटाने तूटती हैं, पिस्ती हैं, घिस्ती हैं, और फिर उनसे म्रदा बनती हैं, और मैं यह आपे प्रकरती की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि हम क्रे जीजे होती हैं, वनस्पती होते हैं, जैसे कुछ एक पेड़ पौदे होते हैं, जो कट जाते हैं, जड़ों से निकल जाते हैं, तो वो आखिर में जाकर के म्रदा ही बनते हैं, इसके अलावा कुछ जीव हैं, जीव मर जाते हैं, जानवर मर जाते हैं, इंसान भी मर जाता ह या हमारी जिन्दगी उससे जुड़ी हुई है वो क्यों वो इसलिए कि अगर इसकी प्रकरतीवे उर्वरता सही है तो इससे एक अच्छा क्रशी उत्पादन पैदा होगा और इंसानों के लिए ये बात बहुती फाइदेमंद है क्योंकि हमारी क्रशी अच्छी होगी तो हमा विग्यान कहा देंगे लेकिन इंग्लिश में पैडलोजी के नाम से पूछ लेगा तो ये चीज़ आपको याद रखनी है अब बात करते हैं मर्दा के प्रकारों के बारे में देखे भारती एक किर्शी अनुसंधान के अनुसार यानि कि ICAR के हिसाब से भारत में तकरीबन आठ प्रकार की मर्दाएं पाई जाती हैं कौन से हैं वो आठ प्रकार एक है जलोड मर्दा एक काली कपास मर्दा लाल मर्दा लेटेराइट मर्दा परवतिय या फिर वन मर्दा शुश्क या मरुस्थलिय मर्दा लवनिय या फिर शारिय मर्दा पीटमय या दलदली मर्द ये आठ ऐसे मिट्टी के प्रकार हैं जिनका विस्तार भारत के अंदर बहुत जादा है, जिसमें से भी सबसे ज्यादा important ये उपर की चार मिट्टिया है, जलोड, काली, लाल और लेटराइट, इनके बारे में हम बहुत अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, अच्छा मैं आपको एक रोचक बाद बताता हूँ, कि सबसे ज्यादा शेतरफल पर पाए जानी वाली मरदा जलोड मरदा है, उसके बाद लाल मरदा है, उसके बाद काली मरदा है, और फिर लेटराइट मरदा है, इन मिट्टियों को समझने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता कि भारत की मिट्टी में हियूमस की बहुत कमी होती है, अब आप पूछेंगे हियूमस क्या होता है, देखें, पेड़ पौदों और जीव जन्तों के अफशिष्ट सडने गलने की वये से जो अंश बचता है, उससे ही हियूमस कहा जाता है, अब हो सकता है कि आप में से कई लोगों को लगे कि ये खाद है, तो मैं आपको बता दू ऐसा नहीं है, जो खाद होती है, उसमें मोटे टुकडे भी होते हैं, और खाद को विगटित होने में कुछ साल का वक्त लग जाता है, जब खाद पूरी तरीके से विगटित हो जाती है, पूरी तरीके से, तब जा बावा nitrogen की भी कमी होती है और फासफोरस की भी कमी होती है तो ये तीन तत्व हो जाते हैं humus, nitrogen और फासफोरस ठीक है? अब हम एक एक करके आठो मरदाओं को समझने की कोशिश करते हैं उनका विस्तार देखते हैं और उनकी विशेश्चताइं देखते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं जलोड मरदा के बारे में देखिए, जलोड मरदा के नाम से पता चल रहा है कि एक ऐसी मरदा जो की जल के माध्यम से आ रही है जल शब्द इसमें आपको नज़र आ रहा होगा तो ये जो मरदा होती है, जलोड मरदा ये बहते हुए पानी के द्वारा बहा कर लाई गई होती है और आसपास के एरिया में जमा कर दी जाती है यानि कि अगर किसी पहाड से कोई नदी निकलती है और पहाड के आसपास नीचे कोई मिट्टी है तो वो नदी क्या करेगी उस मिट्टी को बहाते वे लेके आएगी और फिर आके मैदानी इलाकों में छोड़ देगी तो इसका मतलब जो जायतर मिट्टी है ये वाली जो पानी के द्वारा ही लाई जाती है और यही कारण है कि इसका शेटरफल भारत के अंदर सबसे जाधा है जलोड मर्दा को जलोड़क, दोमठ वे कछारी मर्दा के नाम से भी जाना जाता है अब इस बात को समझना कि दोमठ जो मिट्टी होती है और कछारी मिट्टी जो होती है उसमें मोटाई और खनीजों का फर्क होता है मतलब एक जो होती है वो मोटाई में ज़ादा होती है और खनीजों में भी फर्क होता है परन्तु ये दोनों जो मिट्टियां होती है दोमट और कछारी दोनों की दोनों किसी ना किसी नदी दोरा बहा कर लाई जाती है इसलिए इन दोनों को जलोड मरदा ही कहा जाएगा क्योंकि इन्हें जल के दोरा बहा कर लाया जा रहा है अब जो जलोड मरदा होती है उसका उपजावपन किसी और मिटी से सबसे ज़ादा होता है मतलब इसका अपजावपन सबसे ज़्यादा माना जाता है ये उत्तरी मैदानों में और तटीय मैदानों में सबसे ज़्यादा पाई जाती है अब सीधी ची बात है जहां नदी जाएगी महीं पे मिट्टी भी जाएगी तो मैदानों में मिट्टी जाती है तटी अलाकों में जाती है तो वहाँ ये पाई जाएगी इसके अलावा इस मिट्टी में चूना, पोटेशियम, कार्बनिक प्रदार्थ और पानी भी बहुत अच्छी मातरा में होता है तो इससे अच्छी खासी खेती की जा सकती है इसमें उगने वाली जो प्रमुक फसले होती है वो तंबाकू, चावल, धान, आलू, गेहु, बाजरा, आदी होती है तो ये फसले बहुत इंपोर्टेंट है और बहुत सारी इसके इसके इंदर उगाई जाती है बात करें जलोड मिट्टी के प्रकार की तो दो तरीके की जलोड मिट्टी होती है एक होती है बांगर और एक होती है खादर बांगर जलोड मिट्टी जो होती है वो पुरानी जलोड कहलाती है मतलब पुरानी मिट्टी कहलाती है और खादर जो है वो नई जलोड कहलाती है आप जरा सोच के देखिए कि कुछ ऐसे इलाके होते हैं जिसमें हर साल बाड आ जाती है अब बाड आ रही है तो नदी आ रही है नदी आ रही है तो मिट्टी भी आ रही है तो हर साल नई नई मिट्टी आती है तो वो कौन सी हो गई? खादर हो गई, मतलब नई मिट्टी हो गई, नई जलोड मिट्टी हो गई और जिन जगाओं पे 4-5 सालों में या 8 सालों में, 10 सालों में एक बार बार आती है तो वहाँ की मिट्टी पुरानी होगी यानि की वो बांगर मिट्टी होगी ठीक हैं? तो ये फरक आपको याद रखना है तो ये सारी चीज़े जलोड मर्दा के बारे में पूछ ली जाती है, इनको आपको याद रखना है इसके बाद बात करते हैं काली मृदा के बारे में काली मृदा को रेगुर मिटी, काली कपास मिटी, खनीज मिटी, लावा मिटी या फिर अंतराश्ट्रिय स्तर पर चेर नोजम के नाम से जाना जाता है काली मिट्टी जो होती है वो ज्वाला मुखी प्रक्रिया के दौरान बनती है होता क्या है कि ज्वाला मुखी में से जो लावा निकलता है चटाने निकलती है पत्थर निकलते हैं और फिर वो जब घिसते हैं उनसे काली मिट्टी बनती है आप ये समझ लो, कि ये जुआला मुखी की मिट्टी ये एक तरीके से, भारत में मुखेता है जो दक्कन के पठार आपको देखने को मिलते हैं, यहाँ पर ये वाली मुर्दा सबसे जादा देखी जाती है, इस मिट्टी का जो काला रंग है, वो टिटेनी फेरस इसके अलावा करनाटक, गुजरात और MP में भी पाए जाती है, काली मिट्टी में आइरन, चूना, कैल्शियम, पोटेशियम, अलुमिनियम और मैंगनेशियम की भरपूर मातरा होती है, और साथ ही इसके अंदर नमी बनी रहती है, मतलब इसमें काफी देर तक नमी बनी रह और इसलिए बगैर वर्षा के भी इसमें जो उगनेवली फसले होती है, उनको नमी मिलती रहती है, एक important point है, कि अगर इसमें बहुत देर तक पानी रहेगा, नमी रहेगी, तो इसकी फसल के लिए उतना ही अच्छा है, मानलों की बारिश नहीं हुई है, तब भी इसको नमी मिलती रहेगी फसलो को, इसमें मुखेते कापास की खेती होती है, और specially इसके अंदर धरारे देखी जाती है, जब ये मिट्टी सूख जाती है, इसकी नमी खतम हो जाती है, तब इसके अंदर धरारे देखी जाती है, ठीक है, इसके बाद बात करते हैं लाल मिट्टी के बार और वहाँ पे सबसे ज़ादा पाई जाती है यह मिट्टी जैसे ही पानी के संपर्क में आती है तो यह हलकी हलकी पीली नजर आती है मतलब पहले तो लाल होती है जब सुखी भी होती है जैसे इसमें पानी डालोगे तो थोड़ी यह पीली नजर आएगी ठीक है इस मिट्टी में लोहा, ऐलुमिनियम और चुना सबसे जादा होता है और लोहे की वज़े से ही इसका रंग हमें लाल नज़र आता है देखिए लोहे की वएसे phosphorus oxide बनता है यानि की जंग बनती है और जंग का जो color होता है वो लाल होता है और इसी वेसे मिट्टी का कलर भी लाल नजर आता है। यह बहुत अच्छी होती है। इस चीज़ को आपको याद रखना यह फरक है दोनों के अंदर। इसके अलावा इस मिट्टी में लिंचिंग प्रोसेस देखने को मिलती है। वो क्या होती है। देखिए यहाँ पे वर्षा बहुत जादा होती है। और वर्षा होने की वज़े से कुछ एक पदार्थ होते हैं, जो खनीज होते हैं, वो घुल जाते हैं, घुलनशील होते हैं, तो वो घुल के नीचे वाली परत में चले जाते हैं। मतलब अंदर ही अंदर चले जाते हैं, और इसकी वज़े से ही जो मिट्टी है न, वो थोड़ी सी कम उपजाओ रह जाती है। पूरे विश्व में लेटरेट मिट्टी जो है, वो करक और मकर रेखा के बीच के हिस्सों में कुछ एक शेत्रों में देखी जाती है। याद रखना बहुत important मिट्टी है, कई सारी जगहों पर पाई जाती है, शेत्र आपको याद रखने है। इस मिट्टी की एक खास बात ये है कि इससे इट बनाई जाती है। पूश लिया जाता है कि कौन सी मरदा या मिट्टी से इट बनती है, तो ये एक important मिट्टी है, इसका नाम आपको याद रखना है। तो ये चार important मिट्टी है हो जाती है, इसके बाद और चार की बात कर लेते हैं, सबसे पहले बात करते हैं लवणिय मिट्टी की, लवणिय मिट्टी जो होती है, इसमें म्रदा लवणता बहुत जादा होती है, मतलब लवण की मात्रा बहुत जादा होती है, ये लवणता ज रे, उसर या फिर कलर, तीन और नाम है इसके, ये मिट्टियां अपने अंदर मैगनेशियम, सोडियम और कैल्शियम लवन समाहित करती है, इसी की वैसे लवनता बहुत जादा होती है, यह उत्तर प्रदेश, पंजाब, गुजरात के कच्छ, बिहार, हर्याना, महाराष्ट व पहाडों में पाई जाती है, यह उसे परवती है, मिट्टी कहते हैं, सिंपल सी बात है, इसका मिर्कस्तार आपको मुख्यत है, उत्तर पूर्वी पहाडों में देखने को मिल जाएगा, जो उत्तर भारत है हमारा, उसके जैसे की लद्दाक के पाड़ हो गए, हमाचल परद तो वहाँ पे सेप की खेती बहुत अच्छी होती है, इनी मिट्टी के अंदर, तो यह चीज भी आपको याद रखनी है, इसके बाद बात करते हैं मरुस्थली मिट्टी के बारे में, मरुस्थली मिट्टी यानि की रिगिस्तानी मिट्टी, इसके अंदर नमी बहुत कम होत इसके बाद आपकी पीट में या फिर दलदली मिट्टी आती है, अब इसको तो आप यूहीं पैचान सकते हो कि ऐसी मिट्टी जो की बहुत जादा वर्षा होनी की वैसे बनती है, जैसे कि बहुत जादा वर्षा हो जाती है, कुछ एक जंगल होते हैं, वर्षा वन जिसको बहुत जादा होती है, वो क्यों? क्योंकि अगर यह वन में हैं, तो जीव भी पाए जाएंगे, जीव मरेंगे, तो इसी में आ करके मरेंगे, या फिर मानलों की कोई बनस पती है, पेड़ पौदे हैं, वो तूटके गिर रहे हैं, वो भी यहीं सड़ रहे हैं, तो इस वैस में एक चीज बच जाती है, और वो है पी एच स्केल, पी एच स्केल जो होती है, वो अमलियता वे शारियता दिखाने वाली स्केल होती है, अगर किसी मिटी का पी एच है, वो साथ है, तो मिटी उदासीन है, मतलब ना वो अमलिय है, ना वो शारिय है, अगर किसी मिटी का प और 7 से कम अमलिये, किसी भी फसल को करने के लिए best pH क्या हो सकता है, 6 से 7 के बीच में हो सकता है, पूछ लिया जाता है, यह जरूरी है कि फसल करने के लिए उत्तम pH कौन सा है, 6 से 7 का है, ठीक है, अगर माल लो कि मृदा बहुत ज़ादा अमलिये हो जाए, तो उसकी अमलियता क कम करने के लिए क्या किया जाता है उस मृदा के अंदर चूना मिलाया जाता है जरूरी पॉइंट है पूछा जाता है कि अमलेता कम करने के लिए चूना मिलाया जाता है वहीं शारियता को कम करने के लिए क्या मिलाया जाता है जिपसम नाम का एक प्रदात मिलाया जाता है जैस चूना होता है वैसे जिप्सम भी होता है उससे शार्ट